Dear students of 10th class, welcome to online classes of Advance School Mundhal. तो बेटा हम पढ़ रहे थे सेकंड लेसन Nelson Mandela. तो हमने यहाँ तक इस पैराग्राफ तक हमने कर लिया था और ये वहाँ से छोड़ा था हमने जो वो भाषण देने के लिए, मतलब अपने भाषण के बारे में बता रहे थे कि मैंने ऐसा कहा। तो ये उनका भाषण है, <clears throat> इसको पढ़ते हैं गौर से, देखो। Today all of us do, आज हम सब बाई our presence here, अपनी यहाँ उपस्थिति से कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कन्फर दे रहे हैं, ग्लोरी शान, एंड होप और आशा उम्मीद, टू न्यू बोर्न लिबर्टी, नई नई पैदा हुई स्वतंत्रता को हम शान और जो है ना आशा दे रहे हैं यहाँ सब इकट्ठा होकर के। कन्फर ये देखो बराबर में दिया मीनिंग, ए फॉर्मल वर्ड, एक औपचारिक शब्द है, हियर यहाँ इसका मीनिंग गिव देना। Out of the experience of an extraordinary human disaster, extraordinary human disaster असाधारण मानवीय त्रासदी के अनुभव से निकली हुई, ये आज़ादी कहाँ से निकली है? अमानवीय असाधारण मानवीय त्रासदी, डिजास्टर त्रासदी होती है, सदमा हादसा के अनुभव से निकली है। दैट लास्टेड टू लॉन्ग, जो बहुत लंबे समय तक चली ये त्रासदी, must be born a society, इससे अवश्य एक ऐसा समाज पैदा होगा, of which all humanity will be proud, जिस पूरी मानवता जिस पर गर्व करेगी। इतनी लंबी त्रासदी के भी झेलने के बाद, दुख झेलने के बाद, जो बहुत लंबे समय तक चली और उसके अनुभव से जो समाज अब यहाँ पैदा होगा उस पर पूरी मानवता जो है गर्व करेगी। वी, हम लोग, who were outlaws not so long ago, जो थोड़े दिन पहले तक, आउटलाज होता है अलग थलग पड़ा हुआ, और जिस देश से दूसरे देश रिश्ते तोड़ लें उसको आउटलाज कह देते हैं। हमारे देसी हिसाब में कह देते हैं जात पात से गिरा, गिर, गिरा देना, हुक्का पानी बंद कर देना, इस तरह से। तो ये लिखा भी है वी हु वर आउटलाज का मीनिंग है ये। और ध्यान से देखो, बिकॉज ऑफ इट्स पॉलिसी, अपनी नीतियों के कारण, क्या की नीतियों के कारण, ऑफ अपार्थाइड, अपार्थाइड रंग भेद की। Many countries had earlier broken off diplomatic relations, कई देशों ने जो है ना पहले ही अपने रा कूटनीतिक रिश्ते, डिप्लोमेटिक रिलेशंस कूटनीतिक रिश्ते तोड़ लिए थे, ब्रोकन ऑफ तोड़ लिए थे, with South Africa, South Africa से। तो जो हम थोड़ी देर पहले तक जो है ना अलग थलग थे, have today been given the rare privilege, और आज हमें एक ये विशेषाधिकार एक विरला विशेष अधिकार दिया गया है। क्या अधिकार मिला हमें आज? टू बी होस्ट की हम मेजबान बने to the nations of the world दुनिया के सभी राष्ट्रों के लिए ऑन our own land हमारी अपनी धरती पर सोइल लैंड सोइल एक ही बात है, अपनी धरती पर जो है ना, हम सभी देशों की मेजबानी करें। आज एक ऐसा विशेष शुभ अवसर हमें मिला, एक विशेषाधिकार प्रिविलेज विशेषाधिकार मिला रेयर भी अलग तरह मतलब विरला, अलग तरह से कम पाया जाने वाला। और किन को मिला है? जो बहुत थोड़े समय पहले तक अलग थलग कर किए हुए थे outlaws we thank all of our distinguished international guest distinguished Vishesh international अंतर्राष्ट्रीय गेस्ट मेहमानों का हम धन्यवाद करते हैं। For having come to take possession के यहाँ अधिकार लेने के लिए आए हैं, हमारे यहाँ आए हैं with the people of our country हमारे देश के लोगों के साथ of what is after all a common victory और जो कि असल में आखिरकार एक सांझी सीर की जीत है। फॉर मतलब सभी की जीत है ये, किसी एक की नहीं, सभी की जीत है। क्यों सभी की जीत? क्योंकि सभी देशों ने दबाव बनाया था, संबंध तोड़ के अब दक्षिण अफ्रीका की सरकार के साथ गलत नीतियों का विरोध किया था और इस तरह से सरकार पर दबाव बनाया था और तब जाके ये घड़ी आई थी। तो ये कह रहे हैं कि ये किसी एक की नहीं, ये सबकी साझी जीत है। किसके लिए? फॉर जस्टिस, न्याय के लिए, फॉर पीस, शांति के लिए, फॉर ह्यूमन डिग्निटी और मानव शान के लिए। We have at last achieved our political emancipation. We have at last, आखिरकार हमने अचीव्ड प्राप्त कर ली है our political emancipation emancipation freedom liberty राजनीतिक स्वतंत्रता प्राप्त कर ली है। We pledge ourselves to liberate all our people we pledge हम सौगंध खाते हैं, शपथ लेते हैं our sales खुद। किस चीज की लेते हैं? To liberate all our people कि हमारे सभी लोगों को हम आजाद करेंगे। From the continuing bondage of poverty continuing लगातार चलते हुए बॉन्डेज बंधन ऑफ पावर्टी गरीबी के बंधन से मुक्त करेंगे। डिप्रीवेशन वंचित, वंचितता भी गरीबी होती है, हमारे पास कुछ ना हो तो हम वंचित हैं। सफरिंग दुखों से, जेंडर रंग लिंग भेद, जैसे रंग भेद था वैसे ही लिंग के आधार पर भी स्त्री पुरुष के भेद किया जाता है। एंड अदर डिस्क्रिमिनेशंस और अन्य सभी प्रकार के भेदों से, पक्षपातों से जो है ना सबको मुक्त करेंगे, ऐसी हम शपथ लेते हैं। Never never and never again, कभी नहीं, कभी नहीं और आगे दोबारा कभी नहीं, शैल it be होगा दैट की this beautiful land will again experience, ये सुंदर धरती, ये सुंदर देश कभी अनुभव नहीं करेगा दोबारा। The oppression of one by another, एक आदमी पर दबाव या गुलाम बनाना दूसरे द्वारा, एक आदमी दूसरे आदमी पर दबाव डाले, दबा के रखे या गुलाम बनाए, ऐसा ही सुंदर धरती पर दोबारा कभी नहीं होगा। ये भी सौगंध साथ में लिए इन्होंने। The sun shall never set on so glorious a human achievement, और इतनी जो है ना ग्लोरियस शानदार ह्यूमन अचीवमेंट उपलब्धि पर जो है ना सूर्य जो है ना कभी भी अस्त नहीं होगा, मतलब सूर्य यूँ ही चमकता रहेगा, इस शान का, इस उपलब्धि का सूर्य यूँ ही चमकता रहेगा। लेट फ्रीडम रीन, रीन शासन करना, रूल, तो आओ स्वतंत्रता को शासन करने दें। गॉड ब्लेस अफ्रीका, भगवान अफ्रीका को आशीर्वाद दे। तो ये था बेटा इसका भाषण। और अब इसी से, इस स्पीच से ही और जो पीछे हमने पढ़ा है, जो क्वेश्चंस बनते हैं वो यहाँ लिखा हुआ है। ओरल कंप्रीहेंशन चेक, ओरल जबानी, कंप्रीहेंशन चेक समझ की परख करना, जबानी प्रश्न, जबानी बतानी हमने, तो जबानी से काम नहीं चलेगा, आप लेने लिखने भी है ये, तो मैं बहुत आराम से इनको एक्सप्लेन करूँगा, आप इतना आराम से करूँगा कि आप बिल्कुल आराम से कॉपी पे लिख सकते हैं। तो देखो <clears throat> पहला क्वेश्चन हमारा, where did the ceremonies take place, इस रस्म ने, इस कार्यक्रम, ये कार्यक्रम कहाँ हुआ? Can you name any public building in India that are made of sandstone, जो पत्थरों से, रेतीले पत्थर से बनी हुई हो, क्या इसी इमारतों के नाम आप भारत में बता सकते हैं? तो दो भाग हैं इसके, पहला भाग लेते हैं, where did the ceremonies take place, ये कार्यक्रम, ये रस्म कहाँ पर स्थान लेती है, कहाँ पर होती है। तो हमने देखा था कि ये जो है ना नेशनल बिल्डिंग्स नामक जो डिपार्टमेंट है उसके द्वारा एक एम्पी थिएटर बिना छत का खुला स्टेडियम लाइक टाइप जगह जो है ना जगह थी, वहाँ पर ये हुई थी, जो कि सैंडस्टोन से बनी हुई थी। पहले सैंडस्टोन समझ लो, सैंडस्टोन होता है बड़े बड़े पत्थर के टुकड़े, शिलाओं से बनी हुई इमारतों को सैंडस्टोन की बिल्डिंग बोलते हैं। किले वगैरह आपने देखे होंगे, अपने देश में भी काफ़ी हैं, मंदिर हैं, किले वो बहुत बने हुए हैं इस तरह से। तो ये दूसरा पार्ट की बात कर रहा हूँ मैं, जो पूछा था कि क्या हमारे यहाँ भी सैंडस्टोन की बिल्डिंगें हैं, तो उसका जवाब था ये। तो चलो मैं इसको आराम से इंग्लिश में जो है ना आपको बताने की कोशिश करता हूँ। <clears throat> The ceremony took place, take place second form took place in a amphitheatre in Pretoria. Pretoria शहर के एक खुले स्टेडियम नुमा थिएटर में जो है ना ये घटना हुई।
It was built of sandstone by Union Buildings. ये जो एम्पी थिएटर था ये बनाया गया था किस द्वारा? यूनियन बिल्डिंग्स जो डिपार्टमेंट इसके द्वारा बनाया गया था। और बना हुआ किस चीज से था? सैंडस्टोन से। फिर सुने सेंटेंस को, it was built of sandstone by Union Buildings. ये तो हमारा हुआ पहला पार्ट। अब आ जाओ दूसरा part. Can you name any public building? क्या किसी सार्वजनिक या सरकारी जो है ना इमारत को आप नाम ले सकते हैं इन इंडिया, भारत में, that are made of sand sandstone, जो इस तरह से पत्थर से बनी हुई हो। तो हमने बात की थी बहुत से मंदिर जो किले जो बहुत बने हुए। यस, हम कहेंगे yes, there are many buildings in India. Bharat में बहुत सारी बिल्डिंग्स हैं मेड ऑफ सैंडस्टोन, जो कि रेतीले पत्थर से बनी हुई है। Like Lal Qila, Qutub Minar and many forts in Rajasthan, और राजस्थान में बहुत सारे किले। एंड साउथ इंडिया, और दक्षिण भारत में भी बहुत सारे किले और मतलब मंदिर बने हुए हैं। हाँ, तो मंदिर के लिए भी एक सेंटेंस लिख देते हैं। Many temples are also made of sandstone. Many temples are also made of sandstones. पत्थरों से बने हुए हैं बहुत सारे मंदिर भी। तो ये था आपका first question. Second, can you say how ten May is an autumn day in South Africa? क्या आप कह सकते हैं, आप कैसे कह सकते हैं कि 10 मई अफ्रीका में पतझड़ का दिन हो? तो बेटा हर देश का अपना अक्षांशीय देशांतरीय जो है ना स्थान है, अपनी स्थिति है। और धरती के ऊपर जो है ना भूगोल में आपने मैट्रिक में पढ़े होंगे, प्लस टू में मैट्रिक में पढ़ भी रहे होंगे, पहले ही पढ़े होंगे। स्थिति के अनुसार भूमध्य रेखा के आसपास गर्मी होती है, ध्रुवों के पास ठंड होती है, बीच के इलाके में बिचला मौसम होता है। तो इस तरह स्थिति के अनुसार जलवायु मौसम होता है हर देश का। तो ये कोई ज़रूरी नहीं भारत में दस मई को गर्मी है तो और दुनिया में भी गर्मी ही होगी। तो इसको हम कहेंगे, क्या कहेंगे, देखो एक बार, yes in our country autumn is in October November. हमारे देश में जो है ना ऑटम कब होती है, पतझड़ कब होता है, अक्टूबर नवंबर के समय में होता है। Between rainy season and winter, जो कि बरसाती मौसम और सर्दी के बीच का समय होता है। इस सेंटेंस को फिर सुनिए एक बार, in our country autumn is in October November between rainy season and winter. Every country has different longitudinal and latitudinal location. हर देश की अपनी स्थिति है, अक्षांशीय देशांतरीय। लॉन्गिट्यूडल अक्षांशीय, लेटीट्यूडल देशांतरीय, लोकेशन स्थिति है। हर देश अपनी अलग स्थिति रखता है। फिर सुनो एक बार, every country has different longitudinal and latitudinal location. Climate also differs accordingly, और इसी के अनुसार जलवायु भी बदलती बदलती है, बदलाव आता है। May in our country is part of summer, मई हमारे देश में गर्मी का हिस्सा है। And in South Africa it is part of autumn, और साउथ अफ्रीका में ये जो है ना पतझड़ का हिस्सा है। फिर सुनिए ये पिछले दो sentences, May in our country is part of summer and in South Africa it is part of autumn. तो ये थे आपका सेकंड। थर्ड पर चलते हैं अब। At the beginning of speech, भाषण के शुरुआत में Mandela mentions an extraordinary human disaster, जिक्र करते हैं एक असाधारण, अकल्पनीय असाधारण मानवीय त्रासदी का। What does he mean by this, इससे उसका क्या मतलब है। हमने जिक्र पाठ में पढ़ा था, बाद में भी किया था कि क्या जिक्र है कि लंबे समय तक वहां भेदभाव की नीति चली, दबाव चला, गुलामी चली, उसी को कह रहा है। तो देखिए, black people are big population of South Africa. South Africa में काले लोगों की बड़ी जनसंख्या है, बड़ा भाग है जनसंख्या में उनका। But all policies were in favour of whites, लेकिन नीतियां जितनी भी थी देश को चलाने की वो श्वेतों के पक्ष में थी। तो क्या थी गड़बड़? Black people are big population of South Africa but all policies were in favour of whites. These were based on, ये आधारित थी, based B A S E D, based on, ये आधारित थी ऑन सोशल डिस्क्रिमिनेशन, सामाजिक भेदभाव पर। Discrimination D I S C R I M I N A T I O N, discrimination, भेदभाव पर आधारित थी। ब्लैक्स सफर्ड अपार्थीड, ब्लैक्स काले लोगों ने सफर्ड दुख पाया, भोगा, गुजरे, अपार्थीड रंग भेद की नीति में से या रंग भेद के अत्याचारों से, विद अदर्स प्रेजुडाइसिस और कई अन्य पक्षपातों से, prejudices P R E G J U D I C E S, prejudices पक्षपात, कई पक्षपातों से, फॉर मैनी डिकेड्स कई दशकों तक रंग भेद और अन्य कई पक्षपातों में से गुजरे।
This was an extraordinary human disaster, यही थी वो असाधारण मानवीय, असाधारण कह लो मानवीय त्रासदी, डिजास्टर त्रासदी। तो ये था आपका थर्ड। थर्ड में एक पार्ट हो रहा है क्या, what does he mean by this, तो हमने बता दिया। What is the glorious human achievement, वो शानदार मानवीय उपलब्धि क्या है। He speaks of at the end, जिसको बारे में वो आखिर में बोलता है। अचीवमेंट ये थी कि अब जो है सिस्टम बदल गया है, अब जो है ना बराबरी के आधार पर, समानता के आधार पर कानून बनेंगे और Nelson Mandela जो है ना नए राष्ट्रपति बने हैं जो कि काले हैं, जिन्होंने संघर्ष किया था, और अब ये पूरी व्यवस्था को समानता के आधार पर बदलेंगे, नई स्वतंत्रता आएगी। तो ये है वो ह्यूमन अचीवमेंट, ग्लोरियस, शानदार मानवीय उपलब्धि। तो इसको भी सुनो। Now the system has changed, अब व्यवस्था बदल गई है। पॉलिसीज, पॉलिसीज नीतियां, will be होंगी, फ्रेम्ड, will be framed बनाई जाएंगी, एट पार बराबरी के आधार पर, at par P A R A T at preposition P R. Equality will prevail, prevail माने रहेगी, व्याप्त रहेगी, छाई रहेगी, समानता का अधिकार होगा। Prevail P R E V A I L prevail, equality E Q U A L I T Y will prevail. This is glorious human achievement, यही शानदार मानवीय उपलब्धि है। अब आ जाइए fifth, what ideals does he set out, sorry भाई फोर्थ हो रह गया। What does Mandela thank the international leaders for, किस चीज के लिए अंतर्राष्ट्रीय नेताओं का धन्यवाद करते हैं मंडेला? दो चीजों के लिए। एक तो उन्होंने जब अपार्थीड के जो है ना खिलाफ संघर्ष किया था तो दूसरे देशों ने साथ दिया था, दक्षिण अफ्रीका को नकारा था, दबाव बनाया था, आलोचना की थी। और दूसरा ये आज आए हुए हैं इस अवसर पर, इस अचीवमेंट पर जो उनके सहयोग से प्राप्त हुई, आज उपस्थित हैं। तो इन दोनों चीज़ों के लिए मंडेला धन्यवाद करते हैं। तो सुनो इसको भी। Mandela thanks the international leaders, इसी को सीधा कर रहे हैं हम। Mandela thanks the international leaders for their support, support S U double P O R T, उनके समर्थन के लिए।
मैनी नेशंस, कई राष्ट्रों ने क्रिटिसाइज्ड, आलोचना की थी, एंड अपोज्ड, विरोध किया था, द पॉलिसीज ऑफ अपार्थीड, रंग भेद की नीतियों का, एंड और अदर डिस्क्रिमिनेशंस, और अन्य भेदभावों का, पक्षपातों का, रंग भेद की नीतियों का कई देशों ने विरोध किया था, आलोचना की थी। फिर सुनिए इस लाइन को, many nations criticised and opposed, बल्कि इसका यहाँ हेड लगाओ, many nations had criticised, past perfect में ले जाओ, एंड अपोज्ड मतलब आलोचना की थी, विरोध किया था, the policies of apartheid and other discriminations, अन्य नहीं रंग भेद और अन्य भेदभावों की नीतियों की। They even broke the diplomatic relations with South Africa, उन्होंने यहाँ तक बढ़ गए थे आगे वो कि उन्होंने साउथ अफ्रीका के साथ जो है ना कूटनीतिक रिश्ते भी तोड़ लिए थे। फिर सुनिए एक बार, they even broke the diplomatic relations with South Africa. This made a pressure, और इस चीज ने एक दबाव बना दिया, on South Africa, South Africa पर। This made a pressure on South Africa government. The pressure helped Mandela achieve his goal, और इसी दबाव ने मंडेला की सहायता की अपना लक्ष्य प्राप्त करने में। This pressure helped Mandela achieve, achieve प्राप्त करना, हिज गोल अपना लक्ष्य। अब आ जाइए fifth, what ideals does he set out for the future of South Africa. South Africa के भविष्य के लिए कौन से आदर्श जो है ना उसने बनाए या सामने रखे दक्षिण अफ्रीका के भविष्य के लिए। तो इसमें यही था बेटा कि सबके साथ बराबरी का व्यवहार होगा, गरीबी से लड़ेंगे, गरीबी से वंचित जो लोग, वंचित जो लोग हैं, गरीब जो लोग हैं, उनको स्वतंत्रता के साथ साथ गरीबी के बंधनों से भी छुटकारा मिलेगा। तो देखिए मंडेला सेज, मंडेला कहते हैं दैट दिस ब्यूटीफुल लैंड, कि ये सुंदर देश, विल नेवर एक्सपीरियंस, कभी नहीं होने देगा या कभी ऐसा अनुभव नहीं भोगेगा, ओप्रेशन दबाव, गुलामी, ऑफ वन बाई अनदर, एक पर दूसरे का अधिकार, दूसरे का दबाव या दूसरे की गुलामी नहीं भोगेगी ये सुंदर धरती। Sufferings and other all types of discrimination.
हाँ, तो ये भी जो है ना पाठ में से था, हमने मुझे ध्यान आ गया। तो एक लाइन इसे बनाते हैं, ही प्लेजिज, वो शपथ लेते हैं, to liberate the people of poverty. Liberate स्वतंत्र करना, the people लोगों को, ऑफ पावर्टी गरीबी से, सफरिंग्स दुखों से, and other all types of discriminations और अन्य सभी तरह के भेदभावों से छुटकारा देने की वो शपथ लेते हैं। हम्म, तो इस लाइन को एक बार फिर सुन लो। ही प्लेजिज, वो शपथ लेते हैं, to liberate the people of, लोगों को स्वतंत्र करने की, ऑफ पावर्टी, सफरिंग्स गरीबी से, दुखों से, and other all types of discriminations और अन्य सभी प्रकार के भेदभावों से। तो बेटा मैंने इतने आराम से बोले हैं कि इनको आराम से आप लिख सकते हैं कॉपी में, और मुझे उम्मीद है आप ज़रूर लिखोगे और इस लेसन को जो पढ़े हमने दोहराओगे भी। Thank you.